Vmou कोटा से ओपन में आपको MSc करने का अवसर मिल रहा है। साथियों Vmou कोटा में भी जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। आज से पहले मैंने एक बार वीडियो बनाकर इग्नू के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी थी। आज हम बात करेंगे वर्धमान महावीर Open यूनिवर्सिटी कोटा के फिजिक्स, chemistry, zoology, botany में जो MSc है उनकी कितनी फीस लग रही है, कितने स्टडी सेंटर है, सेशनल प्रैक्टिकल कैंप कितने दिन का लग रहा है, कैसे अटेंड करना है, गवर्नमेंट जॉब में है तो MSc कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, वो सारी जितने भी जो MSc की बातें हैं आपको पता होनी चाहिए। वो सारी बातें आज के इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाला हूँ। Round figure distance mode MSc, घर बैठे MSc करने का आपको ये जो अवसर मिल रहा है Open यूनिवर्सिटी से आप कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, Education job helpline के एक और हेल्पफुल और लेटेस्ट इंफॉर्मेशन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त चैनल होस्ट महिपाल सिंह राणावत। तो साथियों, हम डिस्टेंस एजुकेशन को लेकर लगातार बात करते रहते हैं। मैं इग्नू, Vmou, भोज ओपन और जितने भी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं लगातार मैं कोर्सेज को एक्सप्लोर करता हूं ताकि आप उन बातों को समझ सकें, आप अपनी जो पढ़ाई है उसको पूरा कर सकें। तो आज के इस वीडियो के टॉपिक अकॉर्डिंग हम MSc के बारे में बात करेंगे, स्टडी सेंटर की इंफॉर्मेशन दूंगा ताकि आपकी कितनी दूरी है, क्या चीज़ें हैं, सारी बातें आप समझ पाएंगे। तो MSc कोटा के लिए साथियों जो Vmou कोटा के जो अप्रूवल है वो क्लियर हो चुके हैं और आपको जनवरी 2024 में आपको यहाँ पर MSc करने का ऑप्शन मिल रहा है। चार सब्जेक्ट में Vmou से आप MSc कर पाएंगे। मैथमेटिक्स से वैसे ही आप MSc हो रही है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके लिए कहीं कोई समस्या नहीं है। और मैथमेटिक्स के MSc में आप सीधा एडमिशन ले सकते हैं, उसका कोई फॉर्म भरना अलग से और फिर आपके मेरिट निकलेगी, ऐसा कुछ नहीं है, सीधा एडमिशन हो जाता है मैथमेटिक्स में। बॉटनी, chemistry, zoology और आपके फिजिक्स है यहाँ पर, इसमें आप जो MSc करना चाहते हैं तो उनके लिए आपको जो ये वीडियो पूरा है और इसकी प्रोसेसिंग रहने वाली है। आप सबकी एलिजिबिलिटी आप देख पा रहे होंगे, आपको बीएससी होना चाहिए उस सब्जेक्ट के साथ या फिर आपने ऑनर्स कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई है। बैचलर डिग्रीज आपकी होनी चाहिए। बीटेक वगैरह है तो आपको इसके लिए पात्र नहीं माना जाएगा, बट जिसमें भी आप करना चाहते हैं, जैसे आप मान लो chemistry में करना चाहते हैं बीएससी विद chemistry होना चाहिए या फिर आपका ऑनर्स है तो आप उसके लिए ग्रेजुएशन डिग्री आपका हो तो आप इसके लिए एडमिशन ले सकते हैं, सिंपल सी बात है। बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग को इसके लिए पात्र नहीं माना गया, BHMS हो, BDT, BPT, BDS, इन सबको नहीं लिया गया है। MSc में आपको साथियों जो है त्रिवर्षीय स्नातक जो उपाधि है वो होनी चाहिए, तभी आपको एडमिशन दिया जाएगा। यूजीसी में जो डिस्टेंस एजुकेशन के जो नियम है उस अकॉर्डिंग जनवरी 2017 जो जनवरी 2024 में आपको एडमिशन है वो दिया जाता है। MSc botany, chemistry, physics, zoology में 17 2000 जनवरी से प्रवेश हेतु विषयानुसार वरीयता सूची के आधार पर आरक्षण वगैरह दिए जाएंगे। मतलब जो रिजर्वेशन जो राजस्थान स्टेट में लागू है उस अकॉर्डिंग मिलेगा। आप अगर राजस्थान स्टेट के हैं तो आपको अपनी कैटेगरी का लाभ मिल जाएगा। अगर आप अदर स्टेट के हैं तो फिर भी आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, बट आपको जो एग्जाम देने हैं, जो कैंप अटेंड करने हैं, वो सारा जो राजस्थान में जो स्टडी सेंटर रहेंगे Vmou के, वहां जाकर आपको अटेंड करने होंगे और आपको जनरल कैटेगरी में गिना जाएगा। आपका जो सिलेक्शन होगा वो जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग अगर होता है तो आप उसमें अप्लाई कर पाएंगे। आप ये जो प्रवेश आवेदन शुल्क जो भरेंगे, मतलब मेरिट में शामिल होने का जो फॉर्म भरेंगे वो तीन सौ रुपये की फीस का आपका ये फॉर्म रहेगा। तो इसको आप अप्लाई करेंगे, ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है वो बात भी हम आगे करने वाले हैं। तो उसमें आपको तीन सौ रुपये फीस पे करनी होगी और आपका जो एडमिशन जो रहेगा जनवरी दो हज़ार, जनवरी सेशन ही चलेगा। अब आपको जुलाई में नहीं जाना, मतलब जैसे अभी आप जनवरी प्रीवियस में आपका एडमिशन हो रहा है जनवरी 2024, तो जनवरी 2025 में आप फाइनल का फॉर्म भर पाएंगे, जुलाई में नहीं भर पाएंगे। कार्यक्रम में इनमें लेटरल एंट्री से आपके एडमिशन नहीं हो पाएंगे। वरीयता का जो निर्धारण है, क्योंकि यहाँ पर सीटें हैं वो सीमित है, कुल किस किस में किस किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें हैं वो भी मैं बात आपकी क्लियर करूंगा। लेकिन यहाँ पर जो सीटों के लिए जो आवेदन आएंगे उस अकॉर्डिंग आपके जो है साथियों ग्रेजुएशन के परसेंटेज के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर मेरिट है वो बनाई जाएगी। अगर आपके परसेंटेज सेम है तो जो जिसकी उम्र ज़्यादा है उसको ऊपर लिया जाएगा, उसको वरीयता दी जाएगी। अगर उसके जो दसवीं की मार्कशीट से आयु का निर्धारण किया जाएगा, या अगर उम्र समान है फिर बारहवीं के परसेंटेज देखे जाएंगे, बारहवीं के भी समान है, दसवीं से अधिक वाले को लिया जाएगा। B A P, B C P वगैरह वो सारी चीज़ें आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। हर सेंटर पर पच्चीस सीटें हैं, तो आपको मैं पूरा का बताने वाला हूँ किस किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें रहने वाली हैं। आप किसी भी एक कोर्स के लिए आवेदन कर पाएंगे, एक से अधिक के लिए आप आवेदन करने की गलती ना करें, वरना आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा और मेरिट में आपको नहीं लिया जाएगा। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। आपको ऑनलाइन से ही पूरा कंप्लीट फॉर्म भरना है। आपका जो स्टडी सेंटर रहेगा वो भी आपको उसमें प्रेफरेंस देनी है, आपको किस प्रकार से देनी है वो सारी भी हम बातें करेंगे। जैसे ही आपका एडमिशन होता है तो आपको कंप्लीट जो फीस वगैरह पे करनी है, कोर्सेज वगैरह की जितनी भी जो मैं बातें बता रहा हूँ वो सारी आपको ले जाएंगी। और आप जो है इसमें एडमिशन लेंगे तो आपका फिर अध्ययन केंद्र और जो प्रैक्टिकल का जो आपका रहने वाला है उसका आपका परिवर्तन नहीं होगा। मतलब जैसे दो नॉर्मल एग्जाम में हो जाता है, थ्योरी पेपर तो आप चलो ऑल राजस्थान में कहीं भी दे दो, लेकिन आपका जो स्टडी सेंटर जो रहेगा वो जो प्रैक्टिकल कैंप होगा और जो प्रैक्टिकल के एग्जाम होंगे वो जो आपको अलर्ट होगा वहीं पर होने वाला है। आप जो है रिटर्न एग्जाम तो आप ऑल राजस्थान में कहीं से भी दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जुलाई 2023 से जो ये फीस का जो प्रोग्राम लागू हुआ उसमें आपकी फीस कितनी लगने वाली है। तो यहाँ पर मैं फीस प्रोग्राम के मैंने जो स्क्रीनशॉट है वो इंक्लूड किया है। अगर आप MSc botany करना चाहते हैं तो सोलह हज़ार दो सौ पर ईयर है, मतलब सोलह प्रीवियस था और हज़ार और सोलह हज़ार फाइनल ईयर के। chemistry में भी वही सोलह हज़ार दो सौ, फिजिक्स में भी वही और जूलॉजी में भी वही आपके सोलह हज़ार दो सौ रुपये आपको फीस है वो ओवरऑल पे करनी होगी, जिसमें सारी चीज़ें आ गई। एग्जाम फीस कोई अलग से नहीं लगती vmou कोटा में, आप जो एडमिशन फॉर्म भरते हैं उसी में सारी चीज़ें इंक्लूड होती है। तो ये सोलह हज़ार दो सौ मतलब बत्तीस हज़ार चार सौ रुपये आपकी जो है ऑफिशियली फीस लगने वाली है। बाकी प्रैक्टिकल कैंप लगेंगे वहां पर जो और अदर खर्चे होंगे वो सारे अलग होंगे। तो प्रैक्टिकल कैंप वगैरह की हम बातें करेंगे, लेकिन vmou के अपडेट के लिए हमने एक टेलीग्राम चैनल बना रखा है, vmou education job helpline. आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, उसको लिंक कर क्लिक कीजिए, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके वहां से आप हमारे चैनल में ज्वाइन हो जाएंगे। जितने भी जो अपडेट्स आती है vmou को लेकर और लगातार मैं B Ed, M A, M C, M S C सबके लिंक्स वगैरह यहाँ पर उपलब्ध करवाता हूँ, सबकी खबरें वगैरह आपको यहाँ पर उपलब्ध करवाई जाती है। तो यहाँ पर ये जो आज की जो प्रवेश प्रारंभ का नोटिफिकेशन था ये भी मैंने vmou पर डाला था सुबह। तो आपकी इस पर इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट है। महिलाओं के लिए निःशुल्क शिक्षा, मतलब यहाँ पर यह एक राज्य सरकार द्वारा पुनर्भरण दिया जाता है। जो राजस्थान की जो महिलाएं हैं वो अगर यहाँ से MSc भी कर रही है, जैसे आपके सोलह हज़ार रुपये फीस लग रही है, तो आपको जो अगर आपका एडमिशन होता है तो आपको फीस पे करके एक बार एडमिशन लेना होगा। उसके बाद फिर स्कॉलरशिप पोर्टल पर जाकर उसका फॉर्म अप्लाई करना होगा। उसके लिए मैंने अलग से पर्टिकुलर वीडियो बना रखे हैं महिला निःशुल्क वाले में, प्लेलिस्ट में, तो वहाँ जाकर आप उन वीडियोस को वॉच कर सकते हैं और आपको जो इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। राजस्थान की महिलाओं और बालिकाओं के लिए बहुत अच्छा अवसर है। अगर आप MSc करते हैं तो आपकी कितनी भी फीस है वो पूरी गवर्नमेंट के द्वारा रिफंड कर दी जाएगी। आपको ऑनलाइन पोर्टल पर जाना है, इस प्रकार से ये ऑप्शन मिल रहे हैं कंप्लीट यहाँ पर आपके, और इसके बारे में हम और आगे बात कर लेंगे क्योंकि मैं सीधा इसके बाद आपको मैं वेबसाइट पर लेकर चलूंगा और वहां जाकर हम स्टडी सेंटर वगैरह की भी सारी बातें करने वाले थे। एक बार हम चलते हैं सीधा वेबसाइट विजिट पर और वहां जाकर आपको मैं स्टडी सेंटर वगैरह जो इन्फॉर्मेशन है, हर सब्जेक्ट में कितनी सीट है, वो सारी बातें भी हम देख लेते हैं। साथियों हम आ चुके हैं VMOU की वेबसाइट पर। वीडियो थोड़ा सा लंबा बनेगा लेकिन आपकी एक एक बात, एक एक जानकारी आपको मैं देने वाला हूं ताकि आपको कहीं कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो आप VMOU की वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहां पर आपको ऑनलाइन सर्विस का जो ऑप्शन मिल रहा है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। ऑनलाइन सर्विस के ऑप्शन पर जितने भी जो भी फॉर्म चल रहे हैं वो सारे ओपन हो जाएंगे और यहाँ पर आप ये जो फॉर्म देख पा रहे हैं इसकी लास्ट डेट है जो फॉर्म भरने की इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस है, तो उससे पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना है। यहाँ से आप अप्लाई करेंगे, यहाँ से फॉर्म प्रिंट का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर नोट लिखा मिल जाएगा, किसी भी एक प्रोग्राम में आप एडमिशन ले सकते हैं, एक से अधिक करने पर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अब मान लो आप किस किस स्टडी सेंटर की भी मैं जानकारी दे रहा हूं, तो आप यहां पर क्या करेंगे, मान लो MSc chemistry करना चाहते हैं तो आप यहाँ MSc chemistry पर क्लिक करेंगे। सिंपली MSc chemistry पर क्लिक करते ही क्या नीचे जो आपका स्टडी सेंटर की जो प्रेफरेंस भरे हो, ये जो आप स्टडी सेंटर आप जो भरेंगे आपके जो जितने नजदीक हैं उस अकॉर्डिंग आप ये प्रेफरेंस देंगे। कोई भी पांच स्टडी सेंटर है उसकी प्रेफरेंस आपको देनी है, बाद में आप चेंज नहीं कर पाएंगे। आपके जो मार्क्स होंगे और आपका सिलेक्शन होगा उस अकॉर्डिंग आपको स्टडी सेंटर अलॉट कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी के द्वारा। और प्रैक्टिकल कैंप का और जो आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम होगा वो उसी स्टडी सेंटर पर यहाँ पर आपके यूनिवर्सिटी के द्वारा करवाया जाएगा। तो वो सारी चीज़ें आपको उस अकॉर्डिंग आपको स्टडी सेंटर अपने जो नज़दीक रहे, जो आपकी सुविधा में हो, वो आपको चूज करना है। जैसे मैंने MSc chemistry चूज कर लिया। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे टोटली जो स्टडी सेंटर आ रहे हैं तीन छः सात आठ नौ और दस ग्यारह स्टडी सेंटर हैं टोटली। आपको एक स्टडी सेंटर पर ढाई सौ सीटें हैं। तो आपके यहाँ पर जो MSc chemistry जो होता है उसके अंदर साथियों आपको टोटली दो सौ पचहत्तर सीटें में आपके जो है एडमिशन होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर ग्यारह स्टडी सेंटर है। तो ग्यारह स्टडी सेंटर में हर स्टडी सेंटर पर पच्चीस सीट आपको मिलेगी, तो ग्यारह स्टडी सेंटर पर रहेंगे। तो यहाँ पर आप ये देख पा रहे हैं MSc chemistry के लिए आपको यहाँ पर टोटली ऑल ओवर राजस्थान में ग्यारह सेंटर है और ये जिन जिन सिटी में है वहीं पर आपको जाकर कैंप वगैरह और प्रैक्टिकल एग्जाम अटेंड करने होंगे। ये बात आप समझ लीजिएगा। तो ये सेंटर आपने देख लिए होंगे, बाकी आप खुद भी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। तो MSc chemistry हो गया, ग्यारह सेंटर हो गए। इसके बाद MSc physics को ओपन कर लेते हैं। MSc physics में अगर आप करना चाहते हैं तो आपको MSc physics में पांच स्टडी सेंटर देखने को मिल जाते हैं, जो अजमेर, जयपुर, सीकर, जयपुर में दो सेंटर हो गए और कोटा। तो यहाँ पर ये इस अकॉर्डिंग आपको ये पांचों में से प्रेफरेंस देनी होगी। तो यहाँ पर ये पांच सेंटर हैं, तो आपको पता ही है फिर यहाँ पर कंप्लीट एक सौ पच्चीस सीट MSc physics में हो जाती है। उसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट MSc zoology को देख लेते हैं। zoology में कितने सेंटर्स यहाँ पर विश्वविद्यालय जो यूनिवर्सिटी के द्वारा है, तो यहाँ पर zoology में आपके यहाँ भी पांच सेंटर हैं, एक सौ पच्चीस सीट रहेंगी, अजमेर, सीकर, जयपुर, कोटा और झालावाड़। तो मतलब जहाँ जहाँ ये सेंटर अवेलेबल है वहीं जाकर आपको ये सारी चीज़ें एक्टिविटीज़ करनी होगी प्रैक्टिकल। और बॉटनी का अगर हम देख लेते हैं तो बॉटनी में भी आपको कंप्लीट तीन और पाँच सेंटर आपको देखने को मिल रहे हैं, बूंदी, कोटा, जोधपुर, जयपुर और सीकर। तो उस अकॉर्डिंग यहाँ पर ये जाकर स्टडी सेंटर वगैरह देख सकते हैं, तीन सौ रुपये की फीस पे करके ये फॉर्म आपको अप्लाई कर देना है। यहाँ पर आप जो है अपना नवीनतम फोटो सिग्नेचर आप अपलोड करेंगे और जो डॉक्यूमेंट जो है एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट में एक पूरी पीडीएफ बनानी है दो एमबी तक की और उसको अपलोड करना है। वहाँ पर आप ई मित्र पर से भी करवाते हैं, ध्यान रखिएगा। आपके टेंथ, ट्वेल्थ और बीएससी के सभी वर्षों की मार्कशीट अगर सेमेस्टर हैं तो सारी अंकतालिका आगे पीछे दोनों तरफ आपको जो है कंप्लीट उनकी फोटो जो फोटोकॉपी है साफ करवानी है और स्वप्रमाणित करके अपलोड करना है। आगे की तरफ आपको सेल्फ अटेस्टेड करके और सारे डॉक्यूमेंट एक पीडीएफ में अपलोड करने हैं। अगर मान लो आपका जाति प्रमाण पत्र है, आप कैटेगरी में आते हैं तो वो, अगर आपका ईडब्ल्यूएस ओबीसी का अगर कोई शपथ पत्र दे रहे हैं एक्सटेंशन का, तो वो पीएस डीएस जितने भी जो सारी फाइल है सिंगल पीडीएफ फाइल में आप ये पूरा यहाँ पर अपलोड करेंगे। जाति प्रमाण पत्र से संबंधित शपथ पत्र प्रारूप उपलब्ध है, मतलब उस अकॉर्डिंग आपकी जितने भी जो एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट है, चाहे उसमें कैटेगरी आ गई, आपके एजुकेशन डॉक्यूमेंट आ गए, वो सारे आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। ग्रेजुएशन की मार्कशीट आप आगे पीछे अपलोड करेंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे। ये सारी चेकलिस्ट आप देख लीजिएगा और इस अकॉर्डिंग आपको डॉक्यूमेंट के साथ अपलोड करने हैं, तो इस बारे में आप पूरी सावधानी रखेंगे। अब हम वापस चलते हैं वहां पर पीडीएफ में जो मैंने पीडीएफ तैयार की उसमें, और वहां जाकर हम कैंप वगैरह की भी कुछ जानकारियां हैं उसको क्लियर कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं साथियों Vmou, अब यहाँ पर Vmou से अगर MSc करते हैं तो आपको यहाँ पर साथियों तीन घंटे पर दिन के मतलब 80 काउंसलिंग डे की आपके क्या लगेगी, practical क्लास लगेगी। प्रीवियस में 80 दिन की लगने वाली है और फाइनल में 80 दिन की लगने वाली है। तो पर ईयर आपकी 80 दिन की काउंसलिंग जो मतलब तीन घंटे पर दिन की आपकी जो क्लासेज हैं वो आपका स्टडी सेंटर के अकॉर्डिंग आपके जो practical contact classes लगेगी, उसके बाद फिर आपके practical क्लास होंगी और उसमें भी आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट जो अटेंडेंस है वो कंपलसरी है, ये बात ध्यान कर लीजिएगा। तो अस्सी में से आपको साठ दिन कम से कम वहां जाना ही होगा। तो अगर आप जॉब में हैं जैसे भी हैं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आप अगर MSc में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको साठ दिन की वहां पर क्लासें मिनिमम अटेंड करनी है। बीस दिन अगर आप एब्सेंट भी होते हैं तो साठ दिन की क्लास अटेंड होनी चाहिए, तभी आप practical दे पाएंगे और जो आपकी डिग्री है वो कंप्लीट हो पाएगी। अगर आपकी छुट्टी होगा, सेटलमेंट, वहां से कुछ इश्यूज हैं तो आप ये निश्चिंत ही इसको देखकर ही आप डिसीजन लीजिएगा। बाकी MSc की लगभग बातें आपको मैंने बता दी, वेबसाइट वगैरह देखते रहिए, हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन रहोगे तो आपको सारी जानकारी टाइम टू टाइम मिल जाएगी। एबीसी आईडी वगैरह ये हर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, नॉर्मल सी बात है। मूंग अंकतालिका की प्रतियों को स्वप्रमाणित कर स्कैन करें, मतलब फोटोकॉपी करवाकर उनको सेल्फ अटेस्टेड करके अपलोड करना है। अंतिम वर्ष की अंकतालिका के दोनों तरफ की फोटो जो है अपलोड करनी है, मतलब आपको यहाँ पर जैसे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की तो आगे की अपलोड कीजिए, फाइनल की जो मार्कशीट है उसके दोनों तरफ अपलोड करके और उसके मतलब दोनों तरफ है उसकी फोटोकॉपी करके दोनों तरफ से भी उसको अपलोड करना है, ताकि जो सीजीपीए है, परसेंटेजेस हैं, क्या है यूनिवर्सिटी के रूल्स हैं, वो सारी बातें विश्वविद्यालय समझ सके और उस अकॉर्डिंग आपको मेरिट बना ले। स्नातक उत्तीर्ण होने के बाद ही आप आवेदन करें, मतलब आपको ये है कि आपका ग्रेजुएशन का फाइनल का रिजल्ट पेंडिंग है तो आप आवेदन ना करें। आपका ग्रेजुएशन का रिजल्ट अगर आ गया और मार्कशीट नहीं आई है तो आप यहाँ पर जो है अपने जो विश्वविद्यालय में अधिकारी होते हैं, यहाँ पर इस पॉइंट में पूरी बातें लिखी हुई हैं, तो उसमें वेरीफाइड लिखा हुआ और उसमें अधिकारी के दिनांक सहित हस्ताक्षर हो, तो इंटरनेट अंक तालिका पर अपनी यूनिवर्सिटी से सत्यापित करवा के भी आप अपलोड करके भी यहाँ पर शामिल हो सकते हो। लेकिन काउंसलिंग में जाओगे तब आपकी मार्कशीट की जरूरत पड़ने वाली है। तो ये कुछ जो प्रोसीडिंग है, ईडब्ल्यूएस वाले जो अपना शपथ पत्र है, वो सारी चीज़ें भी आप ध्यान से अपलोड करेंगे और उस अकॉर्डिंग आप सारी चीज़ें करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये सारी बातें मैंने क्लियर लगभग आपकी कर दी हैं। अब अपन बात कर लेते हैं वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा से अगर आप दो डिग्री कर रहे हैं मान लो, तो जिनमें प्रायोगिक घटक नहीं है उसमें आपको दो डिग्री की अनुमति मिल रही है। मतलब आप जैसे MSc कर रहे हैं तो और किसी डिग्री में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। मतलब जैसे आप अगर प्रैक्टिकल में जा रहे हैं तो वो आपको एडमिशन दो डिग्री में नहीं मिलेगा। अगर आप प्रैक्टिकल में नहीं है आपका सब्जेक्ट तो आपको दो डिग्री में एडमिशन मिल जाएगा। ये बात भी यहाँ पर इन्होंने MSc वाला जो लेटर था उसी में प्रोग्राम गाइड में ही इन्होंने ये अपलोड किया था। तो ये कुछ जो सारी बातें थी हमने MSc admission के बारे में क्लियर की। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। हमारा ये टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इग्नू के लिए भी मैंने पर्टिकुलर चैनल बना रखा है ताकि आपको सारी जानकारी, सारी चीज़ें टाइम से पता चलती रहे। तो साथियों मिलेंगे और किसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए।